हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कल गणेश चतुर्थी है। गणेश चतुर्थी का उत्सव दस दिन तक चलता है। इस गणेश चतुर्थी इस बार गणेश चतुर्थी दो सितंबर को है। भगवान गणेश को विघ्नहर्ता और विघ्न विनाशक कहा जाता है। अगर आपके काम में बाधाएं आ रही हैं या आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं तो गणेश चतुर्थी के इस शुभ अवसर पर आप उनकी प्रतिमा लाएं और घर में स्थापित करें, पूजा करें। लेकिन गणेश प्रतिमा को घर पर स्थापित करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान करना ज़रूरी है। कौन सी हैं वे बातें मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो देख सकें आप सबसे पहले। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। दोस्तों, हमें गणपति जी की ऐसी प्रतिमा यानी कि ऐसी मूर्ति घर में लानी चाहिए जो शास्त्रों के अनुसार सही हो, यानी कि धार्मिक ग्रंथों में गणेश जी का जैसा स्वरूप है बताया गया है वैसी ही उनकी प्रतिमा होनी चाहिए। इसलिए गणेश जी की प्रतिमा में जनेऊ, रंग, शस्त्र, सूंड, वाहन, हाथों की संख्या, आकृति जैसी कुछ खास बातों का ध्यान रखना जरूरी है। गणेश जी के अनुसार बनी प्रतिमा की पूजा करने से सारे मनोरथ सिद्ध होते हैं, कामयाबी मिलने लगती है। तो आइए जानते हैं कि हमें कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। मिट्टी से बने गणेश जी घर में लाने चाहिए और या फिर आप घर में भी मिट्टी से गणेश जी बना सकते हैं। मदार की जड़ से बने हुए गणेश जी की पूजा करना बहुत शुभ होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस या अन्य केमिकल से बनी प्रतिमा की पूजा नहीं करनी चाहिए। और सोने चांदी से भी बने गणेश जी की पूजा करना बहुत शुभ माना जाता है। शास्त्रों में गणेश भगवान जी के कई नाम हैं, उनमें से एक नाम है वक्रतुंड, जिसका अर्थ है भगवान गणेश जी का वह स्वरूप जिसमें उनकी सूंड एक तरफ मुड़ी होती है। श्री गणेश जी के इस स्वरूप के कई भेद हैं। कुछ प्रतिमाओं में यानी कि कुछ मूर्तियों में गणेश जी की सूंड बाईं ओर मुड़ी होती है तो कुछ में दाईं ओर मुड़ी होती है और कुछ में सीधी होती है। दाईं ओर घूमी हुई प्रतिमाओं में वह होती है जिसमें भगवान श्री गणेश की सूंड उनके राइट हैंड की तरफ मुड़ी होती है और इस, इसी तरह बाईं सूंड वाली प्रतिमा में उनकी सूंड लेफ्ट हैंड की तरफ मुड़ी होती है। दाईं ओर घूमी हुई सूंड वाले गणेश जी की सिद्धिविनायक कहलाते हैं। मतलब जिनकी सूंड राइट साइड में होती है उनको सिद्धिविनायक कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि इनकी पूजा करने से हर कार्य सिद्ध हो जाते हैं। दाईं तरफ सूंड वाले गणेश जी की पूजा के कई नियम होते हैं। पारिवारिक और गृहस्थ लोगों के लिए इन नियमों का पालन करना संभव नहीं होता। यही कारण है कि इस तरह की मूर्तियां मंदिरों में ही पाई जाती हैं। इसलिए घर पर दाईं ओर सूंड वाले गणेश जी स्थापित न करें। बाईं ओर सूंड वाले गणेश जी जल्दी ही प्रसन्न हो जाते हैं और इनकी पूजा में कोई खास नियम भी नहीं होते। ऐसे गणेश जी की पूजा स्थायी कार्यों के लिए की जाती है, जैसे दीक्षा, धन प्राप्ति, व्यापार, संतान सुख, विवाह और पारिवारिक खुशहाली। ऐसी मूर्ति की पूजा करने से भगवान गणेश जी जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और सभी परेशानियों से मुक्ति भी मिल जाती है। सीधी सूंड वाले गणेश जी की पूजा रिद्धि सिद्धि, कुंडली जागरण, मोक्ष, समाधि के लिए सर्वोत्तम मानी जाती है। इसलिए साधु संत समाज के लोग ऐसी प्रतिमा की पूजा करते हैं। गृहस्थ लोगों को ऐसी प्रतिमा की पूजा नहीं करनी चाहिए। ऐसी मतलब जिसमें उनकी सूंड सीधी हो तो ऐसी प्रतिमा घर में स्थापित नहीं करनी चाहिए। गणेश जी की मूर्ति खरीदते समय रंग भी मायने रखता है, इसलिए आपको रंग भी, रंग का चयन भी सोच समझ के करना चाहिए। जैसे कि सफ़ेद या सिंदूरी रंग की प्रतिमा सबसे ज़्यादा शुभ मानी जाती है। इससे घर में सुख शांति का वास होता है और सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। व्यापारी लोगों को सिंदूरी रंग के गणेश जी की पूजा करनी चाहिए, इससे उनके व्यापार में उन्नति होती है। सिंदूरी रंग के गणेश जी की पूजा करने से घर में सुख शांति आती है। शास्त्रों में गणेश जी की पूजा बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है। शास्त्रों में गणेश जी की, गणेश जी को धूम्र वर्ण भी बताया गया है, यानी कि गणेश जी को जो उनका जो रंग है वो धुएं के रंग के समान होता है, धुएं के समान उनका रंग होता है। ऐसे रंग वाले गणेश जी के घर में स्थापना करना सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है। गणेश जी को भालचंद्र भी कहते हैं। कई इनके तो वैसे कई नाम हैं, पर इनमें से जैसे एक नाम भालचंद्र भी है। इसलिए ऐसे गणेश जी की पूजा करनी चाहिए जिसमें उनके माथे पर यानी कि ललाट पर चंद्रमा बने हों। तो इसमें से जिसमें उनके हाथ में पाश, अंकुश, मोदक हो और एक दंत हो और वरदान देने की मुद्रा हो। शास्त्रों में ऐसे ही गणेश जी का वर्णन मिलता है। बैठे हुए गणेश जी की प्रतिमा स्थापना करना शुभ माना जाता है, यानी कि जिसमें गणेश जी बैठे हों।
ऐसे गणेश जी की पूजा करने से धन लाभ होता है और घर के हर कार्य क्षेत्र में आने वाली सारी रुकावटें दूर होती हैं। जिस प्रतिमा में, जिस मूर्ति में गणेश जी के कंधे पर नाग के रूप में जनेऊ ना हो तो ऐसी मूर्ति भी नहीं लानी चाहिए। जिसमें गणेश जी के वाहन यानी मूषक ना हो तो ऐसी प्रतिमा भी नहीं लानी चाहिए। और ऐसी प्रतिमा की पूजा करने से क्योंकि दोष लगता है तो इसलिए गणेश जी की ऐसी मूर्ति खरीदें आप, ऐसी मूर्ति घर में स्थापित करें जिसमें गणेश जी का वाहन भी हो, यानी मूषक साथ में हो। जिन्हें संतान सुख की कामना है, जिनको संतान सुख की, की कामना है या संतान सुख में बाधा आ रही है, तो उन्हें गणेश जी के बाल स्वरूप चित्र की या प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से शीघ्र ही संतान सुख प्राप्त होता है। घर में खुशियाँ, तरक्की के लिए नृत्य मुद्रा वाले गणेश जी की प्रतिमा लानी चाहिए जिसमें गणेश जी नृत्य करते हों। ऐसे गणेश जी की पूजा करना छात्रों के लिए और कला क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए बहुत लाभकारी होता है। घर में धन आगमन होता है और खुशहाली आती है। इस ganesh utsav पर आप अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए गणेश जी की प्रतिमा का चयन सही करें। मैंने इतनी सारी बातें बताई हैं, तो जो भी आपकी कामना है उसके मुताबिक आप गणेश जी की मूर्ति खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। आशा करती हूँ आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके और लोगों तक ये जानकारी पहुँचाएँ ताकि और लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। आपका अगर कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। ganesh utsav को आप धूमधाम से मनाएं और खुश रहें। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। नमस्कार।